कोरोना के नए वेरिंट ने एक बार फिर से लोगों के दिलों की धड़कने बढ़ा दी हैं राजिस्तान सरकार ने कोविड मैनेजमेंट के लिए टीम का गठन किया है तूरिस्ट सीजन में संक्रमन का खतरा बढ़ता है इसलिए लोगों से कोविड एप्रोप्रियेट प्रदेश में कोरोना की एंट्री के बाद जीयम भजनलाल शर्मा एक्शन मोड में हैं चिकित्सा इवं स्वास्ति विभाग ने प्रदेश में कोविड प्रबंधन के लिए स्टेट कोविड मैनेजमेंट टीम कठिद कर दी है चिकित्सा शिक्षा विभाग के आयुक्त शुप्रसाद नकाते को कमेटी का नोडल अधिकारी नियुक्त किया गया है ये कमेटी कोविड नाइंटीन की रोगथाम और नियंत्रन के लिए राज्य में आवशक गतिविधियों के जिमधारी संभालेगी इधर प्रदेश के सबसे बड़े SMS हॉस्पिटल के डॉक्टर्स ने भी जिमधारी संभाल ली है तो उसमें देखते वे लोगों को रेश्पिरेटीड इस्टेश हुआ था कोविड में बहुत पहली दूसरी वेव कि अपन जब बात करते हैं कोविड की उसको देखते वे अब बहुत प्रियापत मात्रा में अपने पास उक्सिजन उकलब दे कोरोना से बचने के लिए सावधानी ही उपाए है सामान ने सर्दी, खांसी, बुखार, जुकाम, कला खराब के लक्षन होने पर होम आईसोलेशन सामान ने लक्षन पर डॉक्टर की सलाह से रोग पर ततकाल काबू पाया जा सकता है लक्षनों के गंभीर या लंबी अवधी होने की स्थिती में अस्पताल में भरती होने की सलाह बच्चों, बुज़र्गों और गर्वती महिलाओं पर विशेश ध्यान डाबिटीज, कैंसर, व्रदै रोग और गंभीर बीमारियों के रोगियों को सतर्क रहने की सलाह विशेशग्यों की माने तो इस बार कोविड अपेक्षाकत माइल्ड इन्फेक्शन जैसा नज़र आया है कोविड के बढ़ते मामलों को लेकर जहां केंदर के कोविड के बढ़ते मामलों को लेकर जहां केंदर से लेकर राज्य सरकार तक अलर्ट हो चुकी हैं वहीं लोगों को इसे लेकर जागरूप करने की अच्छी खासी जरूरत है क्योंकि संक्रमन की कड़ी को तोड़ने के लिए लोगों को एक बार फिर से COVID गाइडलाइन्स की पालना करनी होगी भले ही COVID का असर ज्यादा हो या कम लेकिन सचेत रहने में कोई नुकसान नहीं है तो फिर क्यों न सावधानी के साथ फिर से कोविड नियमों को अपनाया जाए न्यूजेट इंड रादिस्तान के लिए जैपुर से महेश दाधीच की रिपोर्ट